Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज का वीडियो लेक्चर काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो लेक्चर में हम art and culture के अंतर्गत भारत के जितने भी महत्वपूर्ण मेले हैं इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। देखिए, जो ये टॉपिक है काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस टॉपिक से एग्जाम्स में क्वेश्चन के आने की संभावना हमेशा रहती है। तो आज का वीडियो लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। चलिए सीधे हम पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन कुंभ मेले से रिलेटेड है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में देखने को मिलता है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कुंभ मेले के चार स्थानों में से एक नहीं है? ठीक है, आपको पता ही होगा कुंभ मेला जो है, ठीक है, ये विश्व का सबसे बड़ा मेला है और चार स्थानों में इसका आयोजन होता है भारत में। ठीक है, तो यहाँ पर चार ऑप्शन हैं, तो उज्जैन में भी इसका आयोजन होता है, प्रयागराज में भी इसका आयोजन होता है, हरिद्वार में भी इसका आयोजन होता है। तो इसका डी आंसर हो जाएगा, वाराणसी में कुंभ मेले का आयोजन नहीं होता है। ये तीन स्थान दिए हुए हैं, इसके अलावा चौथा स्थान नासिक है जहां पर कुंभ मेले का आयोजन होता है। अब जो ये चार स्थान है तो इनके आपको नाम भी पता होना चाहिए और ये जो चार स्थान है किस नदी के किनारे स्थित हैं, तो यहाँ से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसा कि जैसा कि हरिद्वार जो है ये गंगा नदी के किनारे स्थित है, उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे स्थित है, नासिक गोदावरी नदी के किनारे स्थित है, प्रयागराज त्रिवेणी संगम अर्थात गंगा, यमुना और सरस्वती के संगम पर स्थित है। ठीक है, तो ये सारी डिटेल आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा यदि हम कुंभ मेले की बात करें तो यह विश्व का सबसे बड़ा सांस्कृतिक और धार्मिक मेला है, आपको पता ही होगा। इसके अलावा हर बारह वर्ष के अंतराल में उस स्थान पर इसका आयोजन होता है। ठीक है, वैसे देखा जाए तो प्रत्येक तीन वर्ष के पश्चात हरिद्वार, प्रयागराज, नासिक और उज्जैन में इसका आयोजन होता है, लेकिन पुनः उस स्थान में बारह वर्ष के बाद इसका आयोजन होता है। इसके अलावा एक और मेला है जिसको हम बोलते हैं अर्धकुंभ। अर्धकुंभ का आयोजन हरिद्वार और प्रयाग में दो कुंभों के बीच में या फिर दो कुंभ पर्वों के बीच में छह वर्ष के अंतराल में इसका आयोजन किया जाता है। तो ये बात भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। गुजरात का माधवपुर मेला किसकी याद में मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा भगवान कृष्ण और रुक्मणी। देखिए, ऐसा माना जाता है कि जो गुजरात का माधवपुर है ये एक छोटा सा गांव है, लेकिन सांस्कृतिक रूप से काफ़ी महत्व रखता है। ठीक है, तो ऐसा माना जाता है कि कृष्ण ने रुक्मणी से इसी गांव में माधवपुर में ही शादी की थी। इस उपलक्ष्य में इसको यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है या फिर मेले के रूप में मनाया जाता है, आपको याद रखना है। ठीक है, तो गुजरात भी याद रखना है और गांव का या फिर टाउन का नाम भी आपको यहाँ पर याद रखना है। इसके अलावा किसकी याद में मनाया जाता है तो ये बात भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट देना चाहूँगा। यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारी रूट एप्लीकेशन और क्रेजी gk trick की एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिफरेंट कोर्सेज मिल जाते हैं, इन कोर्सेज को आप अवेल कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर आपको इंडिविजुअल सब्जेक्ट की भी फैसिलिटी मिलती है और आपको डिफरेंट फाउंडेशन बैच भी यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो हमारी रूट एप्लीकेशन और क्रेजी gk trick की एप्लीकेशन पर डिफरेंट कोर्सेज आपको ज्योग्राफी के मिल जाते हैं, तो आप मेरे कोर्सेज अवेल कर सकते हैं। जीएस फाउंडेशन पढ़ना चाहते हैं तो आरंभ बैच है हमारा, आपको जीएस फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करना है तो आप ये वाला बैच अवेल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए C G T coupon code को अप्लाई करना ना भूलें। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं, सबरीमाला मेला का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? ठीक है, तो सबरीमाला मंदिर भी है, दक्षिण भारत का काफ़ी महत्वपूर्ण मंदिर है, यहाँ से भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा केरल राज्य में इस मेले का आयोजन किया जाता है, यहाँ पर ही इस नाम से मंदिर भी है। यदि हम बात करें सबरीमाला मेले की, ठीक है, या फिर यहाँ पर जो मंदिर है, तो यहाँ के जो भगवान हैं अयप्पा हैं, इनको ही समर्पित यह मेला है और काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध मेला है। आप इसके अलावा सबरीमाला जो मंदिर है यहाँ पर, तो ये महत्वपूर्ण धार्मिक केंद्रों में से एक है और यहाँ पर बड़ी संख्या में जो भक्त हैं वो दूर दूर से यहाँ पर आते हैं दर्शन करने के लिए, आपको याद रखना है। ठीक है, यदि सबरीमाला मेले या फिर महोत्सव की यदि हम बात करें तो नवंबर से जनवरी के मध्य में इसका आयोजन होता है और देश विदेश से यहाँ पर दूर दूर से जो पर्यटक हैं यहाँ पर घूमने आते हैं या फिर भगवान अयप्पा का आशीर्वाद लेने आते हैं, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। रामनगरिया मेला का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में किया जाता है। फर्रुखाबाद, उत्तर प्रदेश फर्रुखाबाद में जो पांचाल घाट है यहाँ पर इसका आयोजन किया जाता है, आपको याद रखना है। काफ़ी महत्वपूर्ण ये मेला है। जो माँ गंगा हैं इनके ही सानिध्य में ईश्वर से प्रार्थना की जाती है, आपको याद रखना है। और ऐसा माना जाता है कि इससे जो रोजगार है उसमें काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा मिलेगा। ठीक है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रसिद्ध गंगा सागर मेला का आयोजन जो है ये किस राज्य में किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। गंगा सागर एक आइलैंड भी है, हमने डिस्कस किया है ज्योग्राफी में, पश्चिम बंगाल के ही कोस्टल रीजन में देखने को मिलता है, तो इसका आंसर पश्चिम बंगाल हो जाएगा। कोलकाता में हुगली नदी जो कि गंगा की एक डिस्ट्रीब्यूटरी या फिर वितरिका है, यहाँ पर ही आपको देखने को मिलता है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के वार्षिक मेले का नाम बताइए जिसमें ऊँटों का व्यापार एक प्रमुख आकर्षण का केंद्र होता है। तो काफ़ी प्रसिद्ध मेला है राजस्थान का। यह राजस्थान के अजमेर से लगभग 11 किलोमीटर दूर पुष्कर में यह मेला लगता है, आपको याद रखना है। इसके अलावा ऊँट, घोड़े और पशुओं से संबंधित ये मेला है। यहाँ पर दूर दूर से देश विदेश से लोग ऊँट को खरीदने और अन्य पशुओं को खरीदने यहाँ पर आते हैं, आपको याद रखना है। इस मेले का आयोजन कार्तिक पूर्णिमा में होता है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। इसके अलावा सरस्वती नदी जो कि एक प्राचीन पवित्र नदी है, तो यहाँ पर इसके किनारे इसका आयोजन होता है, आपको याद रखना है। ठीक है, इसके अलावा राजस्थान के कुछ अन्य मेलों की बात कर लेते हैं। बेड़ेश्वर धाम मेला, केला देवी मेला, ये केला देवी शक्तिपीठ मंदिर यहाँ पे लगता है। कपिल मुनि का मेला कोलायत बीकानेर, यहाँ पर ये इसका आयोजन होता है। तो कुछ अन्य मेले भी आपको याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। कपिल मुनि का मेला किस राज्य में आयोजित होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा राजस्थान राज्य में कपिल मुनि के मेले का आयोजन होता है। ठीक है, राजस्थान का कोलायत बीकानेर जो स्थान है यहाँ पर ही इसका आयोजन होता है और कार्तिक पूर्णिमा के दिन इसका आयोजन होता है। इसके अलावा इस मेले का जो मुख्य आकर्षण केंद्र होता है वो कोलायत झील होती है। यहाँ पर जो दीपदान किया जाता है तो इससे काफ़ी सुंदर दृश्य देखने को मिलते हैं, तो इसका एक आकर्षण का केंद्र होता है, ये बात आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। हरिहर मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बिहार। बिहार राज्य में हरिहर मेले का आयोजन किया जाता है।
अब देखिए यहाँ पर काफ़ी बच्चे फंस सकते हैं क्योंकि हरिहर मेले को ही सोनपुर मेले के नाम से जाना जाता है, जो कि एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला है। ठीक है, तो याद रखना है सोनपुर मेले को ही हरिहर हरिहर मेले के नाम से जाना जाता है। गंगा और गंडक नदी के संगम पर जो सोनपुर सोनपुर कस्बा है, यहाँ पर ही हर साल सोनपुर मेले का आयोजन किया जाता है, आपको याद रखना है। सोनपुर को ही प्राचीन काल में हरिहर क्षेत्र के नाम से जाना जाता था, इसलिए इसका नाम हरिहर मेला या फिर सोनपुर मेला है, आपको याद रखना है। कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर यह विशाल मेला लगाया जाता है। एशिया और भारत का सबसे बड़ा पशु मेला है। देश और विदेश से यहाँ पर लोग पशुओं का क्रय विक्रय करने के लिए आते हैं। इसके अलावा कुछ अन्य जो भारत के महत्वपूर्ण पशु मेले हैं, इनको भी एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि देखिए रामदेवी जी पशु मेला है ना, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण मेला है पशुओं के संबंध में, तो आपको याद रखना है। तो यह पोखरण के पास रामदेवरा नामक गांव में इसका आयोजन किया जाता है। पुष्कर मेला अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया, राजस्थान के पुष्कर में अज, अजमेर के पास इसका आयोजन किया जाता है, खासतौर पर ऊँटों के क्रय विक्रय के लिए जाना जाता है। महाशिवरात्रि पशु मेला, इसका आयोजन राजस्थान में किया जाता है, आपको याद रखना है। नागपुर का पशु मेला तो ये इसी नाम पर है, नागपुर में इसका आयोजन किया जाता है। ठीक है, जो दुधारू पशु होते हैं इनकी क्रय इनका क्रय विक्रय किया जाता है। बटेश्वर मेले का आयोजन आगरा में किया जाता है, आगरे के मेले के नाम से भी इसको जाना जाता है, याद रखना है। आगरा से लगभग 75 किलोमीटर की दूरी पर इसका आयोजन किया जाता है। श्री मल्लीनाथ पशु मेला, ठीक है, इसका आयोजन राजस्थान के बाड़मेर में किया जाता है। इसका इसके अलावा लास्ट है नलवारी मेला, इसका आयोजन हिमाचल प्रदेश में किया जाता है। तो जितने भी ये पशु मेले मैंने आपको बताए हैं, याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, अक्सर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। दक्षिण भारत के किस राज्य में त्रिशूरपुरम मेले का आयोजन आयोजन किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, केरल। दक्षिण भारत का एक राज्य है केरल, यहाँ पर त्रिशूरपुरम मेले का आयोजन किया जाता है। देखिए यदि हम दक्षिण भारत की बात करें तो यहाँ पर केरल राज्य है, यहाँ पर ही थेक्कीनाडु मैदान पर्वत पर स्थित एक मंदिर है जिसको हम इसको हम वडक्कुन्नाथ मंदिर बोलते हैं। तो यहाँ पर ही इस मेले का आयोजन किया जाता है। मेले का जो मेन आकर्षण होता है वो क्या होता है, तो हाथियों का यहाँ पर जुलूस निकाला जाता है। तो ये एक इसका काफ़ी महत्वपूर्ण आकर्षण होता है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मेले को आदिवासियों का महाकुंभ भी कहा जाता है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा मोडारम जात्रा, तेलंगाना में इसका आयोजन होता है। इसको आदिवासियों का महाकुंभ के नाम से भी जाना जाता है, आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए थोड़ा हम डिटेल देख लेते हैं। ठीक है, ये जो दक्षिण भारत के कुंभ के रूप में मशहूर मेला है, ठीक है, हर दो वर्ष में आयोजित होता है, आपको याद रखना है। इसके अलावा इस मेले के दौरान समक्का और सारलम्मा देवी के दर्शन हेतु यात्रा में लाखों श्रद्धालु यहाँ पर पहुँचते हैं, इनके दर्शन के लिए आपको याद रखना है। इसके अलावा यूनेस्को ने इसे अपनी सांस्कृतिक धरोहर में भी शामिल किया है। तो ऐसा भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है कि इनमें से किस मेले को यूनेस्को ने अपनी सांस्कृतिक धरोहर में शामिल किया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मोडरम यात्रा मेला, जिसे जिसे आदिवासियों के महाकुंभ के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। कामाख्या देवी के मंदिर परिसर में निम्नलिखित में से किस मेले का आयोजन किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा अंबुबाची मेला। ठीक है, कामाख्या देवी मंदिर आपने सुना ही होगा, असम में देखने को मिलता है, गुवाहाटी में। ठीक है, काफ़ी लोग यहाँ पर जाते हैं अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए। ठीक है, तो याद रखना है असम गुवाहाटी में यहाँ पर जो मंदिर परिसर है यहाँ पर ही इसका मेले का आयोजन होता है। ठीक है, और पूर्वोत्तर राज्य का काफ़ी महत्वपूर्ण ये मेला है। देखिए, भारतवर्ष में यदि हम बात करें तो विभिन्न भागों में लगभग इक्यावन शक्तिपीठ हैं और ऐसा माना जाता है कि इनके दर्शन मात्र से ही मनोकामनाएं पूरी होती हैं। ऐसे ही एक शक्तिपीठ है जिसे हम महाशक्तिपीठ के नाम से भी जानते हैं, इसको हम बोलते हैं कामाख्या देवी मंदिर। ठीक है, यह असम राज्य के पहाड़ी पर बना एक महत्वपूर्ण मंदिर है। इसके अलावा जो अन्य शक्तिपीठ हैं, जो मैंने अभी आपको 51 शक्तिपीठ बताई हैं, इनसे ये थोड़ा सा अलग या फिर भिन्न शक्तिपीठ है, क्योंकि ये जो शक्तिपीठ है कामाख्या मंदिर शक्तिपीठ, यहाँ पर तंत्र साधना काफ़ी ज़्यादा होती है, तो तंत्र साधना के लिए काफ़ी ज़्यादा जाना जाता है, आपको याद रखना है। इसके अलावा ऐसा माना जाता है कि कामाख्या देवी जो हैं ये हर इच्छा को पूरे करने वाली देवी हैं, इस कारण से दूर दूर से यहाँ पर लोग दर्शन करने आते हैं, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, तीर्थमुख मेले का संबंध किस राज्य से है? तो इसका आंसर हो जाएगा त्रिपुरा। त्रिपुरा राज्य से तीर्थमुख मेले का संबंध है, आपको याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर आपको याद रखना है कि गोमती नदी बहती है, ठीक है, त्रिपुरा में, तो यहाँ पर ही लोग स्नान करने आते हैं इस नदी में, तो ये बात आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, ज्वालामुखी मेले का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में ज्वालामुखी मेले का आयोजन किया जाता है। तो ज्वालामुखी मंदिर भी जो है यह भी एक, यह भी इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है, जो अभी मैंने आपको बताया था। ठीक है, तो याद रखना है हिमाचल प्रदेश में इसका आयोजन किया जाता है। इसके अलावा एक और मेला काफ़ी प्रसिद्ध है, जैसे कि मिंजर मेला, आपको याद रखना है, चंबा का सबसे लोकप्रिय मेला है या फिर हिमाचल प्रदेश का काफ़ी लोकप्रिय ये मेला है। मिंजर मेला भी आपको याद रखना है, यहाँ पर ही इसका आयोजन होता है। और मिंजर जो ये शब्द है मक्की के फूलों के लिए प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मेले को पत्थर मार मेले के नाम से भी जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा देवी धुरा बगवाल मेला, इसको पत्थर मार मेले के नाम से भी जाना जाता है। इसका आयोजन उत्तराखंड राज्य में होता है और स्थान कहाँ है? तो माँ बराही मंदिर जो है यहाँ पर उत्तराखंड में, यहाँ पर ही इसका आयोजन किया जाता है। इसके अलावा इसमें इसके अलावा इस मेले को उत्तराखंड राज्य के राजकीय मेले के रूप में भी घोषित किया गया है। इसके अलावा इस मेले की खास बात यह है कि यहाँ के लोग एक दूसरे पर पत्थर फेंकते हैं, है ना, और यहाँ पर जो ये स्थानीय देवी हैं वराही देवी, इनको प्रसन्न करने के लिए खून बहाते हैं, ऐसी यहाँ पर मान्यता है, इसलिए इसको पत्थर मार मेला के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा छिंदवाड़ा का भी एक काफ़ी महत्वपूर्ण मेला है जहाँ पर लोग एक दूसरे पर पत्थर चलाते हैं, इसका नाम है गोटमार मेला। तो गोटमार मेले का आयोजन आपको याद रखना है, छिंदवाड़ा में किया जाता है, मध्य प्रदेश राज्य में। यहाँ पर दो गांवों के लोग एक दूसरे पर पत्थर चलाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, फूल वालों की सैर मेला अगला क्वेश्चन है, फूल वालों की सैर मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो दिल्ली में इस मेले का आयोजन किया जाता है, आपको याद रखना है। यह जो मेला है हर साल हिंदू और मुस्लिम समुदायों द्वारा धूमधाम के साथ मनाया जाता है। सबसे अच्छी बात यह है इस मेले की कि हिंदू धर्म के लोग और मुस्लिम धर्म के लोग इस इस मेले को साथ में संयुक्त रूप से मनाते हैं और सांप्रदायिक सौहार्द का एक मैसेज क्रिएट करते हैं, आपको याद रखना। तो यह राष्ट्रीय एकता का सबसे अच्छा प्रतीक है। तो ऐसा भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है कि कौन सा मेला सांप्रदायिक सौहार्द के प्रतीक के रूप में जाना जाता है, तो फूल वालों की सैर मेला आपको याद रखना है। इसका आयोजन कहाँ पर होता है? दिल्ली में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मेले का आयोजन मुस्लिम संत मस्तान शाहवाली की मजार पर किया गया है? ये ये क्वेश्चन भी कई बार प्रीवियस एग्जाम्स में आया हुआ है, एसएससी में भी पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। तो धमोनी उर्स मेला, ठीक है, आपको याद रखना है, मध्य प्रदेश के सागर जिले में इसका आयोजन होता है, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, लक्खी मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो लक्खी मेला जो है ये राजस्थान में आयोजित किया जाता है, राजस्थान के धौलपुर में इसका आयोजन किया जाता है। देव छठ का जो मौका होता है इस समय मुचकुंद सरोवर पर इस मेले का आयोजन किया जाता है। इसके अलावा इसे करौली देवी मेला और खाटू श्याम जी मेले के रूप में भी जाना जाता है। यह राजस्थान राज्य के सीकर और करौली जिलों में इसका आयोजन होता है, तो ये बात भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, तरणेतर मेला किस राज्य में प्रतिवर्ष मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा गुजरात राज्य में तरणेतर त्यौहार मनाया जाता है, आपको याद रखना है। गुजरात राज्य के कुछ अन्य मेलों की यदि हम बात करें तो कच्छ उत्सव हो गया, सामलाजी मेला हो गया, वैथा मेला हो गया, ये सभी मेले जो हैं इनका आयोजन गुजरात राज्य में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कंस मेले का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में कंस मेले का आयोजन किया जाता है। इसका आयोजन उत्तर प्रदेश के मथुरा में किया जाता है, आपको याद रखना है। भगवान श्री कृष्ण द्वारा जो कंस को मारा गया था तो इस उपलक्ष्य तो इस उपलक्ष्य में ही इस मेले का आयोजन किया जाता है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नौचंडी मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में नौचंडी मेले का आयोजन किया जाता है। इस मेले का आयोजन मेरठ में प्रतिवर्ष किया जाता है, आपको याद रखना है। यह एक ऐतिहासिक हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक है, है ना, हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा जो चैत्र मास में नवरात्रि त्यौहार होता है, इसके एक सप्ताह पहले ही इसका आयोजन किया जाता है और लगभग एक माह तक यह मेला चलता है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, वेणेश्वर धाम मेले का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो राजस्थान राज्य में वेणेश्वर धाम मेले का आयोजन किया जाता है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा इस मेले को आदिवासियों के मेले के रूप में भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, हेमिस गोप्पा मेला का आयोजन कहाँ पर किया जाता है? तो लद्दाख में या फिर लद्दाख क्षेत्र में इस मेले का आयोजन किया जाता है। देखिए जो हेमिस गोप्पा मेला है लद्दाख के सबसे बड़े बौद्ध मठ हेमिस गोप्पा में आयोजित किया जाता है। यह एक बहुत यह एक बौद्ध मठ है, आपको याद रखना है। इसका सबसे प्रमुख जो आकर्षण का केंद्र है वह यह है कि यहाँ पर जब लोग आते हैं मेले में वो मुखौटा पहन करके आते हैं, ठीक है। तो यह इसका एक आकर्षण का केंद्र है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, डबल स्टार लगा लेना। हरियाणा में सूरजकुंड मेले का या फिर यह है एक हस्तशिल्प मेला है, आपको याद रखना है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है कि इनमें से कौन सा मेला हस्तशिल्प से रिलेटेड है, तो सूरजकुंड मेला जो कि हरियाणा में होता है, आपको याद रखना है। यह जो मेला है बच्चों पंद्रह दिन तक लगभग चलता है, आपको याद रखना है, और ग्रामीण संस्कृति का एक परिचय देता है। इसके अलावा इसका जो आयोजन किया जाता है हरियाणा राज्य का जो फरीदाबाद शहर है और दिल्ली के आसपास का जो ये निकटवर्ती लगा हुआ क्षेत्र है सूरजकुंड क्षेत्र, यहाँ पर प्रतिवर्ष इसका आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, ओणम मेला का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो केरल में ओणम मेले का आयोजन किया जाता है। यह केरल का एक प्रमुख त्यौहार है, आपको याद रखना है, जो कि दस दिनों तक चलता है। अगला क्वेश्चन है, चंद्रभागा मेले का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो राजस्थान में चंद्रभागा मेले का आयोजन किया जाता है। इस मेले का आयोजन हर साल अक्टूबर से नवंबर के बीच में किया जाता है। इसके अलावा चंद्रभागा नदी को समर्पित है यह मेला, आपको याद रखना है। इसके अलावा कार्तिक पूर्णिमा के दिन हजारों भक्त यहाँ पर जो नदी है यहाँ पर डुबकी लगाने आते हैं, काफ़ी दूर दूर से, तो काफ़ी महत्वपूर्ण मेला है, आपको याद रखना है। तो बच्चों ये महत्वपूर्ण मेले जितने भी हो सकते थे हमने यहाँ पर डिस्कस करे हैं। जितने भी मेले यहाँ पर मैंने आपको बताए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार ये मेले एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो आपको जितने भी मेले मैंने आपको यहाँ पर कवर कराए हैं ध्यान से पढ़ने हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो I think आपको आज का वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। यदि आपको आज का वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।